जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, कल से ही आप लोगों को बहुत सारे वीडियो में सुनने को मिल रहा होगा कि पाकिस्तानी एयरफोर्स के फाइटर एयरक्राफ्ट India Pakistan के बॉर्डर को वायलेट करते हुए शायद India के टेरिटरी के अंदर प्रवेश किया था। पर दोस्तों, इसमें कितना सच्चाई है? क्या Pakistan के एयरफोर्स द्वारा ऐसा कोई बॉर्डर वायलेशन किया गया था या फिर ये सिर्फ एक तरीके का प्रोपागंडा है? और अगर ऐसा कुछ भी हुआ है तो उसके पीछे असल कारण क्या है? और दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि क्या सच में Pakistan द्वारा एयर स्पेस को वायलेट किया गया था, और अगर किया गया था तो इसके पीछे Pakistan का असल मकसद क्या है, कौन सा नया कार्रवाई करने के लिए Pakistan मंसूबा बना रहा है और भारत इसे काउंटर करने के लिए अपना तैयारी को कितना हद तक बढ़ा चुका है, और क्या Pakistan के फाइटर एयरक्राफ्टों को काउंटर करने के लिए भारत इस बार अपने नया नवेला Rafale एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करेगा। जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, कल से ही आप लोगों को कई सारे पाकिस्तानी चैनल्स में सुनने को मिल रहा होगा कि पाकिस्तानी एयरफोर्स द्वारा India के अंदर घुस के कुछ वाइटल जानकारियों को हासिल किया गया और ये उनके लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट था। पर दोस्तों, ये हकीकत नहीं है। कल पाकिस्तानी एयरफोर्स के फाइटर एयरक्राफ्टों के द्वारा इंटरनेशनल लॉ को तो वायलेट किया गया था, लेकिन बॉर्डर वायलेशन करने का हिम्मत पाकिस्तानी एयरफोर्स के पास नहीं था, क्योंकि कल पाकिस्तानी एयरफोर्स के कुछ fighter aircraft line of control के नजदीक तक आया था, लेकिन लाइन ऑफ कंट्रोल को क्रॉस नहीं किया। और दोस्तों, मैं ये इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि हिंदुस्तान टाइम्स के रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन आर्मी के स्पोक्स पर्सन द्वारा बताया गया कि पाकिस्तानी एयरफोर्स को लाइन ऑफ कंट्रोल के नजदीक देखा गया और एयरक्राफ्ट के Jet से निकलते हुए धुएं को भी स्पॉट किया गया। ये घटना जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी के पुंछ डिस्ट्रिक्ट के नजदीक हुआ। दोस्तों, ये एक तरीके से इंटरनेशनल लॉ का वायलेशन है, क्योंकि इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक बॉर्डर के 10 किलोमीटर के रेडियस के अंदर कोई भी देश के फाइटर एयरक्राफ्ट नहीं जा सकता। हर एक तरीके के फाइटर एयरक्राफ्ट और हेलीकॉप्टर के साथ साथ अन्य एरियल व्हीकलों के लिए एक निर्धारित डिस्टेंस और सीमा रेखा इंटरनेशनल लॉ के तहत बताया गया है और उसका उल्लंघन कल पाकिस्तानी एयरफोर्स द्वारा किया गया। पर उनके जिगर में इतना दम नहीं था कि वो इंडियन एयर स्पेस को वायलेट करे, क्योंकि उन्हें 27 तारीख का घटना याद है कि किस तरीके से ऐसा ही एक कोशिश में उनका F-16 एयरक्राफ्ट को मार गिराया गया था। तो दोस्तों, सवाल अब ये उठता है कि 26 तारीख को जहां पे India द्वारा एयर स्ट्राइक किया गया था और Pakistan का तिलमिलाहट की वजह से Pakistan ने ऐसा एक कोशिश करते हुए अपने F-16 को खोया था, तो अभी फिर से Pakistan को इस तरीके का खुजली क्यों हो रहा है और क्यों बॉर्डर के नजदीक पाकिस्तानी एयरफोर्स द्वारा शॉर्टीज लगाया जा रहा है। और दोस्तों, इसके पीछे भी कारण है अपने अब्बा जान को खुश करना। कल चाइनीज डिफेंस मिनिस्टर द्वारा नेपाल के विजिट के बाद सीक्रेटली Pakistan का विजिट किया गया और Pakistan के वही जनरल जिसका पैर कांप रहा था उनके साथ भी एक मीटिंग किया गया था। और अपने अब्बाजान को खुश करने के लिए और खास करके अब्बाजान को ये दिखाने का कोशिश में कि अगर India के साथ अब्बाजान का कोई लड़ाई होता है तो हम भी लड़ने के लिए तैयार है, Pakistan के तरफ से ये हरकत करने का कोशिश किया गया। दोस्तों, खाली Pakistan अपने एयरफोर्स का इस्तेमाल नहीं कर रहा है, बल्कि सुनने को तो ये भी आया है कि Pakistan द्वारा अपने नेवी को भी हाई अलर्ट में रखा गया है, जबकि Pakistan पूरा का पूरा बॉर्डर रीजन में अपने आर्मी का डिप्लॉयमेंट को भी बढ़ा रहा है।
इसके पीछे भी असल कारण चाइना के ऊपर बढ़ता हुआ दबाव है। पूरा दुनिया के तरफ़ से चाइना के ऊपर दबाव पैदा किया गया है ताकि चाइना जो हरकतों को साउथ चाइना सी और हिमालयन रीजन में करने का कोशिश किया जा रहा है, उसे काउंटर किया जा पाए। अमेरिका से शुरू करके ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूरोप के लगभग हर देश चाइना के खिलाफ हो चुका है और एक तरीके से चाइना के खिलाफ उनके देशों के अंदर भी मनोभाव पैदा हो रहा है। और ऐसे सिचुएशन में जब अमेरिका में गवर्नमेंट शिफ्ट हो रहा है तो चाइना के पास एक से डेढ़ महीना समय है, जिसके दरमियान चाइना अपने हरकतों को अंजाम दे। जबकि जो बाइडन का गवर्नमेंट बन जाने के बाद शायद ही चाइना के पास ऐसा बेहतरीन मौका मिल पाएगा। पर एक तरफ़ जहाँ पे हिमालयन बॉर्डर में इंडिया द्वारा चाइना को पूरा घेर के रखा हुआ है और दूसरे तरफ़ इंडियन नेवी क्वाड जैसे ऑर्गेनाइजेशनों को मज़बूत कर रहा है तो ऐसे हालत में चाइना अपना कोई भी हरकत ना ही हिमालयन बॉर्डर में किसी भी एरिया में कर सकता है और ना ही साउथ चाइना सी में करने के लिए अपनी हिम्मत को जुटा पा रहा है। तो दोस्तों, मुझे लगता है कि ऐसे सिचुएशन में चाइना को रिलीज़ दिलाने के लिए पाकिस्तान द्वारा इस तरीके का हरकत किया जा रहा है ताकि इंडिया अपने आर्मी के कॉन्सेंट्रेशन को थोड़ा पाकिस्तान के तरफ़ भी शिफ्ट करे और इससे चाइना को हिमालयन बॉर्डर में थोड़ा रिलीफ मिले। तो दोस्तों, पिछली बार तो पाकिस्तान के तरफ़ से जब ऐसा हरकत करने का कोशिश किया गया था तो इंडिया के मिग ट्वेंटी ही काफ़ी था पाकिस्तान को सबक सिखाने के लिए, पर क्या इस बार हमें Rafale को एक्शन में देखने का मौका मिल सकता है? और दोस्तों, मैं ये इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि 26 तारीख के दिन भी इंडिया द्वारा जब पाकिस्तान के खिलाफ एयर स्ट्राइक को अंजाम दिया गया था तो फ्रांस का ही निर्मित मिराज 2000 एयरक्राफ्टों के ऊपर सबसे ज़्यादा भरोसा किया गया था, क्योंकि इन एयरक्राफ्टों के पास लो फ्लाइंग कैपेबिलिटी और रेडार से छुपने का कैपेबिलिटीज भी है, जबकि ये आसानी से हवा से ज़मीन और हवा से हवा में मार कर सकता है और पाकिस्तानी जमीनी ठिकानों को ध्वस्त करने के अलावा पाकिस्तानी एयरफोर्स के अगर फाइटर एयरक्राफ्ट भी उसके नज़दीक भटकता तो उसे भी मार गिराने का क्षमता रखता था। वहीं पे दूसरे तरफ़ सुखोई थर्टी एम को अगर इस्तेमाल किया जाता तो ये एक तरीके का ऐसा होता कि मच्छर को मारने के लिए तोप का इस्तेमाल करना। सुखोई थर्टी एम छोटे मोटे तबाही के लिए नहीं बनाया गया, बल्कि अगर सुखोई थर्टी एम का इस्तेमाल किया जाता तो तबाही बड़े मात्रा में होता। पर दोस्तों, इस बार संभावना ये भी है कि इंडिया अपने Rafale को भी थोड़ा टारगेट प्रैक्टिसिंग के लिए इस्तेमाल करे। दोस्तों, आप सबको पता ही है कि इंडिया द्वारा फ्रांस से 36 Rafale एयरक्राफ्टों को खरीदा गया है, जिनमें से 10 एयरक्राफ्टों का डिलीवरी फ्रांस द्वारा भारत को कर दिया गया है और इनमें से आठ एयरक्राफ्ट फ़िलहाल भारत में ही ऑपरेशनल है। इन आठ एयरक्राफ्टों को स्क्वाड्रन नंबर सत्रह गोल्डन ईगल में अम्बाला बेस में डिप्लॉय किया हुआ है, जबकि माना जा रहा है कि यह स्क्वाड्रन पूरा पूरी April महीने तक तैयार हो जाएगा और दूसरा स्क्वाड्रन का भी नींव रख दिया जाएगा। और दोस्तों, ये जो फ़र्स्ट स्क्वाड्रन अम्बाला एयरबेस में डिप्लॉय किया गया है, ये असल में पंजाब और हरियाणा के बॉर्डर में स्थित एक एयरबेस है और इसका लोकेशन ऐसा है कि आसानी से line of actual control, line of control और पाकिस्तान से लगे हुए इंटरनेशनल बाउंड्री को भी गार्ड कर सकता है। अम्बाला एयरबेस से इंडियन एयरफोर्स के Rafale एयरक्राफ्ट आसानी से उत्तराखंड, हिमाचल और लद्दाख से लगे हुए चाइनीज़ बॉर्डर और जम्मू कश्मीर, पंजाब और राजस्थान से लगे हुए पाकिस्तान के साथ बॉर्डर को गार्ड कर सकता है और ज़रूरत पड़ने पे इन एरियाओं में अपने मिशनों को अंजाम दे सकता है। तो दोस्तों, संभावनाएँ तो ये भी है कि Pakistan के तरफ़ से अगर कोई नया हरकत करने का कोशिश किया जाता है या फिर लड़ाई छेड़ने का कोशिश किया जाता है तो Pakistan को सबसे पहले Rafale का ही सामना करना पड़े। पर Rafale के अलावा भी Pakistan को और भी बहुत सारे फाइटर एयरक्राफ्टों का सामना करना पड़ सकता है, जिनमें Sukhoi thirty M K I MiG twenty nine, Mirage two thousand, Jaguar जैसे एयरक्राफ्ट भी शामिल है, जबकि India के मिग ट्वेंटी वन भी लाइन में है कि उसे फिर से कब मौका मिले कि रिटायर्ड होने से पहले अपने नाम और एक कारनामा कर ले और एक F-16 को मार गिराए। तो सिंपली देखा जाए तो अभी तिलमिलाहट Pakistan का काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि Pakistan के ऊपर खाली इंटरनल प्रेशर नहीं बल्कि चाइना का प्रेशर भी है और चाइना के कर्ज तले Pakistan इतने ज़्यादा डूबा हुआ है कि चाइना के खुशामद करने के अलावा उसके हाथ में और कोई चारा बचा नहीं। जबकि दोस्तों, इसके अलावा सुनने को यह भी आ रहा है कि पाकिस्तानी आर्मी अब सी पैक को पूरा पूरी अपने कंट्रोल में लेने के लिए तैयारी कर रहा है, जबकि अब तक इनडायरेक्टली सी पैक Pakistan के आर्मी के अंडर ही था। एक तरीके से ये भी एक नया मंसूबा है जिसके तहत Pakistan अपने पब्लिक को कुछ दिन पहले चूरन चटाया था कि India द्वारा सी पैक को टारगेट किया जा सकता है। पर दोस्तों, मेरा मानना यह है कि ये पाकिस्तानी आर्मी और चाइना के एक नया मंसूबा है जिसके तहत कुछ दिन पहले चाइना द्वारा सी पैक में इन्वेस्टमेंट करने से मना किया गया था और अब सुनने को आ रहा है कि सी पैक पाकिस्तानी आर्मी के पूरा पूरी अंडर जाएगा तो इससे ऑपरेशनल सीक्रेसी के नाम पे पाकिस्तानी आर्मी द्वारा चाइना से उधार में पैसा लिया जाएगा और अपने पब्लिक के प्रॉपर्टी को चाइना के हवाले किया जा सकता है। और दोस्तों, ये संभावनाएँ वैसे भी पहले से ही था, क्योंकि कुछ महीनों से अमेरिका और यूरोप के देशों से पाकिस्तानी आर्मी को एड के नाम पे भीख मिलना बंद हो चुका है और बिना भीख के पाकिस्तानी आर्मी अब भूखा मरने के कगार पे आ चुका है और ऐसे सिचुएशन में अपने आप को बेचने के अलावा इनके हाथ में और कोई चारा बचा नहीं। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।